नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस video में। दोस्तों, पिछले video में मैंने बात की थी कि mutual fund से पैसा निकालते कैसे हैं और इस video में बात करेंगे कि mutual fund को बंद कैसे करते हैं, उसकी SIP को कैसे बंद करते हैं। चलिए दोस्तों, video की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और video Pasand Aaye तो video को like Karen, comment Karen. चलिए video करते हैं शुरुआत। तो दोस्तों, आप groww app को ओपन कर लेंगे। मैं इधर groww app को ओपन कर लिया हूँ और डैशबोर्ड में जाएंगे। डैशबोर्ड में जाने के बाद ऊपर ये दिखाई दे रहा होगा आपको SIP। SIP के ऑप्शन पे जाएंगे तो इधर जाके आप जिस mutual fund की SIP को आप cancel करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर देंगे और इधर देखेंगे आप cancel का ऑप्शन आ रहा है, या फिर आप बैक जाके देखेंगे you profile दिखाई दे रहा है, प्रोफाइल में जाएंगे ऑल SIP, इधर ऑल SIP पे जाएंगे तो इधर भी आपकी सभी SIP जितनी आपने खोल रखी है वो दिखाई देंगी। तो उनमें से कोई भी जो आप cancel करना चाह रहे हैं उसको क्लिक कर देंगे तो इधर ओपन हो जाएगा cancel. आप दोनों कहीं उधर से भी कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं। तो इधर SIP आप जो cancel करना चाह रहे हैं, cancel का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस cancel के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। cancel के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। आगे दिखाई दे रहा है cancel SIP और don't cancel SIP। अगर आप cancel करना चाहते हैं तो cancel पे क्लिक करेंगे, ये cancel पे क्लिक कर देंगे और अगला एक ऑप्शन खुल रहा है या डोंट, फिर दिखाई दे रहा है कि don't cancel और cancel SIP। अगर आप cancel SIP कर देते हैं तो आगे जो आपकी कटने वाली SIP, जो Monthly si आपकी कट रही है पहले से, वो कटना बंद हो जाएगा और आपका जो पैसा पहले कट गया है वो mutual fund में निवेशित रहेगा और उस पर आपको रिटर्न आगे भी मिलता रहेगा जब तक आप उस पैसे को निकालेंगे नहीं, रिडीम नहीं करेंगे। आगे आपकी कटने वाली SIP बंद हो जाएंगी। अगर आप उस पैसे को भी वापस निकाल लेंगे, रिडीम कर लेंगे उस पैसे को, SIP cancel करने के बाद आप उस पैसे को रिडीम कर लेंगे तो आपका mutual fund बंद हो जाएगा। रिडीम वाला video मैं पहले ही बना चुका हूँ कि mutual fund से पैसा कैसे निकालते हैं, आप उसको देख लें। इधर आप cancel SIP पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप cancel SIP पे क्लिक करेंगे तो आपका रिक्वेस्ट लग जाएगा और आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और एक दो दिन में आपकी SIP cancel हो जाएगी। उसके बाद भविष्य में आपकी SIP नहीं कटेगी। मैं इधर क्लोज करना नहीं चाह रहा हूँ, अपनी SIP को चालू रखना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं cancel नहीं कर रहा हूँ। आप अगर cancel करना चाहते हैं तो cancel SI पर क्लिक करेंगे तो आपकी SIP cancel हो जाएगी। आशा करता हूँ दोस्तों video Pasand आया हो। video Pasand आया तो video को like Karen, comment Karen और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।